यहाँ पर हमको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, जो कि हम इसका डायरेक्टली स्क्वायर करके भी निकाल सकते हैं, लेकिन हमसे बोला है कि identitie का यूज़ करके निकालो। तो उसके लिए हम देख लेते हैं कि हम यहाँ पे कौन सी identitie यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ये दो नंबर्स हैं जो कि आपस में सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं, यानी कि ए और बी टाइप्स टाइप के दो नंबर्स हैं जो कि आपस में हो रहे हैं सब्ट्रैक्ट, और इनका हो रहा है होल स्क्वायर, यानी कि अब इसमें ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाले identitie यूज़ कर सकते हैं, जो कि हमारी होती है a square plus b square minus two a b. इन दोनों को हम कंपेयर करेंगे तो ए आ जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर और बी आ जाएगा फाइव वाई। ये दोनों वैल्यूज हम यहाँ पर रख देंगे तो हमको मिल जाएगा ये। अब यहाँ पर है सिक्स एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, यानी कि six x square into six x square. इसको हम लिख सकते हैं six into six into x square into x square. Six six होता है थर्टी सिक्स, और यहाँ पर x और x क्योंकि सेम है तो इनकी पावर हो जाएगी ऐड, यानी ये हो जाएगा x की पावर टू प्लस टू, यानी कि x की पावर फोर। तो ये हमारा आ गया थर्टी सिक्स एक्स की पावर फोर प्लस सिमिलरली यहाँ पे फाइव वाई का स्क्वायर, यानी कि five y into five y, जिसको हम लिख सकते हैं five into five into y into y. Five five ज़ा होता है ट्वेंटी फाइव और वाई इंटू वाई यानी वाई स्क्वायर, तो ये आ जाएगा twenty five y square minus इसको हम लिख सकते हैं two into six into five into x square into y square. Two six ज़ा होता है ट्वेल्व और ट्वेल्व फाइव ज़ा होता है सिक्सटी, और एक्स स्क्वायर इंटू वाई हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाई, तो ये आ जाएगा सिक्सटी एक्स स्क्वायर वाई, यानी कि इसका फाइनल आंसर आ गया हमारे इसके।